वेलकम फ्रेंड्स, आइए आज हम लोग पढ़ेंगे इलेक्ट्रिकल सिस्टम के बारे में। इलेक्ट्रिकल सिस्टम जो है ऑटोमोबाइल का एक बैकबोन हम कह सकते हैं कि इसे उसका एक रीढ़ है, जिसके तहत जो है बहुत सारे फ़ंक्शंस उसमें ऑपरेट होते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें तो गाड़ी को स्टार्टिंग करने के लिए भी हम लोग इलेक्ट्रिकल सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं और जो है आपका लाइटें जो उसमें लगी हुई रहती हैं उसके लिए भी हम लोग इलेक्ट्रिकल सिस्टम का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, ठीक है। तो इनिशिएशन से ही आपका जो है इलेक्ट्रिकल सिस्टम जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है। जितने सारे स्विचेज होते हैं सब का सब तो इलेक्ट्रिकल सिस्टम पे आपको काम कर रहा होता है, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि ये हमारे ऑटोमोबाइल के लिए एक इसेंशियल बन जाता है। जब हम लोग गाड़ी बना भी लेते हैं ना, उसके बाद जो हमारी बहुत सारे फ़ंक्शंस होते हैं जिसमें हमारा जैसे इलेक्ट्रिकल सिस्टम काम कर रहा होता है, ठीक है। तो हमने लिखा क्या है कि battery is the backbone of electrical system in automobile, यानी कि जो बैटरी होता है ऑटोमोबाइल में वो एक बैकबोन होता है इलेक्ट्रिकल सिस्टम का, जिसके तहत बहुत सारे सर्किटों में करंट जाता है, ठीक है। यानी कि स्पार्क प्लग को भी अगर करंट पहुंचाना है तो ये आपको बैटरी ही आपको प्रोवाइड करता है, ठीक है। और आपको अगर मान लेते हैं स्टेटर का अगर करंट देना है तो वहाँ पे भी आपका बैटरी काम आता है। तो ये हमारा जो बैटरी का जो कनेक्शन होगा वो पूरे व्हीकल में जहाँ जहाँ पे हमको सप्लाई की ज़रूरत होगी, पावर सप्लाई की ज़रूरत होगी, वहाँ पे हम लोग इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो आगे देखते हैं कि टाइप ऑफ बैटरी कितने तरह के हो सकते हैं जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो जनरल टाइप जो सबसे ज़्यादा बार पूछा गया क्वेश्चन है वो है हमारा लेड एसिड बैटरी से, ठीक है। लेड एसिड बैटरी क्या है? <clears throat> तो इसमें जो इस्तेमाल किया जाने वाला प्लेट्स होते हैं वो लेड का बना हुआ होता है, ठीक है। और जो एसिड इस्तेमाल किया जाता है वो H two S O four होता है। तो इसमें दो चीज़ें याद रखने वाली बातें हैं कि एक तो हमारा लेड का इस्तेमाल किया जाता है और एक हमारा जैसे H two S O four acid के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, सल्फ्यूरिक एसिड का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। और इसमें हम लोग जो है डिस्टिल्ड वाटर का इस्तेमाल करते हैं इसको डाइल्यूट करने के लिए, इसका जो कंसंट्रेशन है उसको डाइल्यूट करने के लिए हम लोग डिस्टिल्ड वाटर का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। इसको हम लोग संचायक सेल भी बोलते हैं। आपको सबसे ज़्यादा बार क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि लेड एसिड बैटरी में कौन से एसिड का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइट के रूप में, ठीक है। तो हमारा जो है से H two S O four जो है ये हमारा इलेक्ट्रोलाइट के रूप में इस्तेमाल होता है, एसिड के रूप में, ठीक है, लेड एसिड बैटरी में। और प्लेटें जो बनी हुई होती है वो हमारा पीबी का बना हुआ होता है, यानी लेड का बना हुआ रहता है, ठीक है। और डिस्टिल्ड वाटर का इस्तेमाल किया जाता है इसको डाइल्यूट करने के लिए, ठीक है। अच्छा, अब है हमारा निकेल मेटल हाइब्रिड, यानी कि वो बैटरी जो निकेल से मिलकर के बना हुआ है। तो इसमें क्या होता है, ये सूखा सेल होता है, इसमें एसिड का हम लोग जो है इस्तेमाल नहीं कर रहे होते हैं। तो ये जो है से आपका क्या होगा कि इसे बैटरी बना करके डाल दिया जाएगा, इसमें आपको बाहर से एसिड डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। तो एक होता है हमारा निकल कैडमियम और एक होता है हमारा निकल फेरस। निकल कैडमियम हो गया, अब आजकल के तो बैटरी में हम लोग लिथियम आयन का भी इस्तेमाल करने लग गए हैं। तो निकेल कैडमियम और निकेल फेरस जो है ये कम इफ़िशियंट होता है इसके कंपैरिजन में, ठीक है। लेड एसिड बैटरी के कंपैरिजन में कम इफ़िशियंट होता है, ये सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट जो है से चार्जिंग और डिस्चार्जिंग इसका जो है से एफिशिएंसी है, ठीक है। तो यानी कि इसके कंपैरिजन में आपका, हम अगर ये पूछा जाएगा कि सही लेस इफिशियंट है तो किसके कंपैरिजन में है, तो हमारा जैसे लेड एसिड बैटरी के कंपैरिजन में जैसे ये लेस इफिशियंट होता है, ठीक है। अच्छा, फिर हमारा एक जेबरा बैटरी के नाम से आपका आता है, जिसमें हम लोग जो है क्या इस्तेमाल करते हैं, तो sodium nickel, sodium nickel, nickel chloride as a electrolyte के रूप में इस्तेमाल करते हैं। ये भी इसी सेम कंडीशन वाला बैटरी है आपका जेबरा बैटरी, ठीक है। इसमें भी आपका एक बॉक्स टाइप स्ट्रक्चर होगा, जिसमें हमारा जो है सोडियम निकेल क्लोराइड उसमें जो है आपका एक इलेक्ट्रोलाइट के रूप में इस्तेमाल होगा, जैसे कि H two S O four आप इस्तेमाल करते हैं लेड एसिड बैटरी में, ठीक है। अच्छा, अब इसमें एक और चीज़ आप इस्तेमाल कर सकते हैं, क्या, सोडियम क्लोरो एल्यूमिनेट का जो सोडियम क्लोरो एल्यूमिनेट साल्ट है उसको भी आप इलेक्ट्रोलाइट के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब आगे हम और बात करेंगे कि इलेक्ट्रोलाइट क्यों इस्तेमाल किया जाता है, ये साल्ट का ही इस्तेमाल क्यों किया जाता है इलेक्ट्रोलाइट के रूप में, जिसमें हमेशा ज़्यादातर एसिड होता है, तो उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं बैटरी के रेटिंग की। तो रेटिंग इसमें हम लोग ये अमेरिकन, ये जो आपका एस ए ई है, यानी कि सोसाइटी ऑफ ऑटोमोटिव इंजीनियर्स, ये जो है से आपका रेटिंग देता है, ठीक ना। इसी के रेटिंग को ऑथेंटिक माना जाता है। तो हमने लिखा, ये क्वेश्चन पूछा हुआ जाता है कि जो बैटरी का रेटिंग होता है वो कौन करता है, तो society of American sorry automotive engineers करता है, ठीक है। कहता है कि the battery rating are recommended by society of automotive engineers, ठीक है। यानी कि सोसाइटी ऑफ ऑटोमोटिव इंजीनियर्स के द्वारा जो है बैटरी की रेटिंग की जाती है और वो जो है से आपका डेवलप किया गया है, यानी पहले से आपका डेवलप किया गया, ठीक है, रेटिंग देने के लिए। तो इसको रेटिंग देने का तरीका अलग अलग होता है। एक हमारा होता है एम्पियर आवर रेटिंग, एक होता है हमारा कोल्ड रेटिंग और कोल्ड क्रैंकिंग एम्पियर भी इसको बोलते हैं, ठीक है। एक होता है हमारा टाइम रेटिंग और एक होता है हमारा एम्पियर रेटिंग, ठीक है। तो अब देखिए एम्पियर आवर रेटिंग क्या होता है कि अगर हम मान लेते हैं किसी किसी बैटरी की रेटिंग किया हुआ है 20 एम्पियर आवर, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि अगर हम इससे 20 एम्पियर का अगर करंट लेना इस बैटरी से तो चलेगा कितना, तो 10 घंटे तक चलेगा। कितना देर तक चलेगा, तो 10 घंटे तक चलेगा, ठीक है। ये ये रेटिंग करने का मतलब होता है, ठीक है। अच्छा, अगर इसमें अगर हम बात करें तो ये एक कांस्टेंट करंट 80 डिग्री फ़ारेनहाइट पे एक लिमिटिंग वोल्टेज 1.75 वोल्ट कितना देर तक दे सकता है, ये एम्पियर रेटिंग का आपका होता है। दोनों का कंफ्यूजन नेम होगा कि एम्पियर आवर रेटिंग और एम्पियर रेटिंग अलग अलग कैसे हो सकता है। तो एम्पियर आवर रेटिंग में अगर इस तरह से आपका रेटिंग किया हो तो इसका मतलब ये होता है कि 20 एम्पियर का जो करंट है वो आपको 10 घंटे तक चलता है, ठीक है। अच्छा, ये है एक्चुअल में सेम ही, बट इसमें क्या होता है कि इसमें कांस्टेंट करंट को एक फिक्स टेम्परेचर 80 डिग्री फ़ारेनहाइट पे वो लिमिटिंग वोल्टेज 1.75 वोल्ट तक आपको कितना देर तक वो प्रोवाइड करता है, वो इफिशियंसी को मैंने मेजरमेंट है, ठीक है। कोल्ड रेटिंग जो है से कुछ नहीं, ये जो है से आपका ठंडे में यानी कि ज़ीरो डिग्री फ़ारेनहाइट पे, ज़ीरो डिग्री फ़ारेनहाइट पे एक डिग्री वोल्टेज को कम होने में जितना टाइम लगता है ना, वो एक रेटिंग आपको बताता है, ठीक ना, कोल्ड रेटिंग, ठीक है। टाइम रेटिंग जो है ना, किसी बैटरी को डिस्चार्ज होने में जो टाइम लगता है ना, वो आपका टाइम रेटिंग बताता है, ठीक है। यानी कि कितना देर तक वो सस्टेन कर सकता है, ठीक है, यानी कि एक घंटे में वो कितना डाउन होता है बैटरी, उसका खपत हो रहा है, उसको रेटिंग हम लोग टाइम रेटिंग से देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा था आज का टॉपिक, हम लोग डिस्कस किए इलेक्ट्रिकल सिस्टम पे। इसका जो नोट्स है हम आपको प्रोवाइड कर दे रहे हैं, जितना हमने आपको बताया ये तो शॉर्टकट्स में हमने समझा दिया आपको, नोट्स में सारी चीज़ें लिख कर करके आपको बताया गया। इसी तरीके से और भी चीज़ें जो है इसमें हम लोग जो कंस्ट्रक्शन और वर्किंग जो होगा हमारा बैटरी का, वो हम लोग देखेंगे, जो आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो अगले वीडियो में हम उसको करते हैं, ठीक है। तब तक के लिए thank you.